वायु प्रदूषण एक खामोश हत्यारा है, जो भारत समेत दुनिया के कई देशों में बच्चों की मौत का बड़ा कारण बन रहा है। लोग अक्सर प्रदूषण को हल्के में लेते हैं, लेकिन ऐसा करना पूरी दुनिया के लिए एक बड़ी भूल साबित हो रहा है। भारत में प्रदूषण की स्थिति काफी ज्यादा गंभीर हो गई है। State of global air S O G A 2024 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में हर दिन वायु प्रदूषण की वजह से पाँच साल से कम उम्र के चार सौ चौसठ बच्चों की जान जा रही है। यह आंकड़ा तंबाकू और डायबिटीज से होने वाली मौतों से भी ज्यादा है। 2021 में भारत में पाँच साल से छोटे एक लाख उनसठ हजार चार सौ बच्चों की मौत के पीछे वायु प्रदूषण एक मुख्य कारण के रूप में नजर आ रहा है। यदि वैश्विक रिपोर्ट पर नजर डालें तो कुपोषण के बाद वायु प्रदूषण पाँच साल से कम उम्र के बच्चों की मौत का दूसरा सबसे बड़ा कारण है। 2021 में दुनिया भर में 8.1 मिलियन मौतों के लिए वायु प्रदूषण जिम्मेदार था, जिसमें भारत और चीन का योगदान 55% था। वायु प्रदूषण के कारण अस्थमा, फेफड़ों की बीमारियां, दिल की समस्याएं, फेफड़ों का कैंसर, डायबिटीज और स्ट्रोक जैसी कई गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। अब अगर बात करें भारत में वायु प्रदूषण की स्थिति की, तो भारत में वायु प्रदूषण का स्तर दुनिया में सबसे ज्यादा है। यहाँ सभी 1.4 अरब लोग पीएम 2.5 के खतरनाक स्तर के संपर्क में हैं, जो सबसे ज्यादा नुकसानदायक प्रदूषकों में से एक है। बच्चे, बुजुर्ग और बाहर काम करने वाले लोग इससे सबसे ज्यादा ही प्रभावित हो रहे हैं। एसडीजी के तहत वायु प्रदूषण को कम करना, जल और स्वच्छता की स्थिति सुधारना और बच्चों के स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए जलवायु परिवर्तन को नियंत्रित करना प्राथमिकता है।